KSR Academy Commerce Institute के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करने की जो डेट थी 30 जून 2023 वो एक्चुअली लैप्स हो गई। दैट मीन्स कि आप 1 जुलाई 2023 है और अगर किसी रीजंस की वजह से अगर आपने अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक नहीं करवाया है तो आप अभी भी वन थाउजेंड रुपीज़ लेट फीस के साथ में अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करवा सकते हैं। बहुत सारे यूट्यूबर्स यूट्यूब पे बोलते हैं कि आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ की पेनल्टी करनी पड़ेगी, ऐसा वैसा ऐसा वैसा कुछ नहीं है। सिंपल, आप जैसे आपको वन थाउजेंड रुपीज़ की लेट फीस पहले लगती थी वैसे अभी भी आपकी वन थाउजेंड रुपीज़ की लेट फीस लगेगी। लेकिन अगर आपने अपने आधार कार्ड को लिंक नहीं करवाया है पैन कार्ड से तो होगा क्या सर? इससे ये होगा कि आपका जो पैन कार्ड है वो इनएक्टिव हो जाएगा। अगर आपका पैन कार्ड इनएक्टिव हो गया तो आप इस बार यानी कि financial year 22-23 assessment year 23-24 का Income Tax रिटर्न फाइल नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आपने Income Tax रिटर्न फाइल कर दिया लेकिन आपका अगर रिफंड है तो आपका रिफंड नहीं आएगा, आपका आईटीआर प्रोसेस में नहीं होगा। अगर आपने आपका Income Tax डिपार्टमेंट ने अगर आपका पैन कार्ड इनएक्टिव कर दिया तो अब आगे क्या प्रोसीजर होगा सर? आपका जो पैन कार्ड है सेम टू सेम अपने आधार कार्ड से लिंक करवाइए, लेट फीस पे करिए, थर्टी डेज के अंदर अंदर आपका पैन कार्ड वापस एक्टिव हो जाएगा। यानी कि उन्होंने जो ड्यूरेशन रखा है वो थर्टी डेज का रखा है कि आपका पैन कार्ड थर्टी डेज तक इनएक्टिव रहेगा अगर आपने जब तक पेमेंट कर गया उसके 30 दिन के अंदर अंदर। लेकिन अगर आपने अभी तक पेमेंट नहीं किया तो आपका जो पैन कार्ड है वो आपका क्या हो जाएगा सर, इनएक्टिव हो जाएगा। यानी कि जो भी जहां जिस ट्रांजैक्शन में आपको पैन कार्ड की ज़रूरत हो रही है, जैसे बैंक में भी अगर आप कैश डिपॉजिट कराने जा रहे हो वहाँ पर आपको पैन कार्ड की ज़रूरत है तो वहाँ पर आपका पैन कार्ड वर्क नहीं करेगा, आप ये कोई भी ट्रांजेक्शन नहीं कर पाएंगे जो पहले आप पैन कार्ड के हिसाब से आप कर पा रहे थे। अब आपको सबसे पहले देखना है कि सर आपका जो आधार कार्ड है वो आपका लिंक है या नहीं है, तो आपको यहाँ पर चेक करना है। हम यहाँ पर चेक करते हैं, आपको लिंक आधार कार्ड स्टेटस पे जाना है, वहाँ पर आप अपने पैन नंबर और अपने आधार नंबर इंटर करके आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर पैन कार्ड नंबर इंटर करते हैं। पैन कार्ड नंबर हमारा सेपरेट है, हमें यूट्यूब पे बताने में कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। So don't review our video. P A seven three seven zero N, ये हमने हमारा पैन कार्ड के दिया। अब यहाँ पर आपको आधार कार्ड इंटर करना है और आपको यहाँ पर लिंक आधार कार्ड के स्टेटस पर आपको क्लिक करना है। PAN not link with Aadhaar, please link on link Aadhaar link to link your Aadhaar with PAN. अब ये जो पेन है ये आपका आधार कार्ड से लिंक नहीं है, इसलिए आपको यहाँ पर ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा, लिंक आधार के ऑप्शंस पे। वैसे अगर आप वहाँ पर जाओगे तो भी आपका लिंक ओपन हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पर जाओगे सर सेम टू सेम ऑप्शंस ये हैं कि सीबीडीटी सर्कुलर, ये जो notified intimation number according to section ये है। The consequences PAN become inoperative shall not be applicable those person who have been exempted for linking PAN Aadhaar. ठीक है sir, first July 2000 you are not exempted linking Aadhaar to one thousand rupees आपको सबमिशन पे करना है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है सर, सबसे पहले आपको आपका पेन नंबर इंटर करना है, तो हम यहाँ पर कर लेते हैं।
आधार नंबर इंटर कर लेते हैं four eight one zero two zero six seven eight nine. अब अगर आपके पैन कार्ड और आधार कार्ड में कुछ डिफरेंस आ रहा है, यानी कि आपके जो डेटा है वो आपके पैन कार्ड के हिसाब से मैच नहीं कर रहे हैं, तो फिर आपको पहले या तो आपके आधार कार्ड को या फिर अपने पैन कार्ड को उसमें करेक्शन करवाना है। बेटर यही रहेगा कि अपने आधार कार्ड के साथ आप करेक्शन करवाते हैं। Payment details not found this pen, यानी कि अभी तक आपने कोई पेमेंट नहीं किया। पहले आपको क्या करना है, पेमेंट करना है। तो यहाँ पर हम चले जाएंगे sir e to pay through e pay tax, यानी कि ई पे टैक्स पे जैसे ही आप जाओगे यहाँ पर आपको अपना पेन नंबर इंटर करना है, दोनों तरफ इंटर करना है, कंफर्म करेगा। इसके बाद आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है, मोबाइल नंबर इंटर इंटर करना है जो जिसका आप पेमेंट पर रिसिप्ट चाहते हो, जो भी नंबर है आपका, ये हमने इंटर कर दिया। यहाँ पर आपका एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करना है। जैसे वो ओटीपी आप यहाँ पर इंटर करोगे, एक्चुअली ये ओटीपी आपके उसी पे आएगा जहाँ पर आपका पे नंबर, आपका पेन नंबर पे जो नंबर दे रखा है उस पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी वहाँ जाएगा। जैसे यहाँ पर ओटीपी इंटर करोगे, यहाँ पर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, वहाँ पर आपको नंबर पूछ, चालान का डिटेल्स पूछेगा, तो वहाँ पर आपको अदर्स सेलेक्ट करना है। क्या सेलेक्ट करना है आपको, अदर्स में, यानी कि ये जो पेमेंट है ये अदर्स सेलेक्ट करना है। फिनेंशियल ईयर, असेसमेंट ईयर आपको 24-25 सेलेक्ट करना है। दूसरा असेसमेंट ईयर आप सेलेक्ट ना करें, 24-25। और सिलेक्शन में आपको किस बात का कर रहे हैं, तो आप पैन not Aadhaar link का ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक करना है और अदर्स आपको सेलेक्ट करना है। जैसे आप सेलेक्ट करोगे, इसके बाद आपको बैंक की डिटेल्स पूछेगा, यानी किस बैंक के थ्रू करना चाहते हैं, किस यूपीआई के थ्रू करना चाहते हो, वो पेमेंट आप कर सकते हैं। अब क्या होता है कि आपने पेमेंट कर दिया, लेकिन फिर भी अब आपका आधार कार्ड लिंक नहीं हो रहा है, तो आपको यहाँ पर ये बता दें कि अगर आपने अपना पेमेंट कर दिया है तो आपको फोर टू फाइव डेज तक वेट करना है। फोर टू फाइव डेज तक आपका जो भी पेमेंट है ये अपडेट होगा। इसके बाद आप अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक कराएं। ये डिपार्टमेंट ने वैसे भी बोला हुआ है, यहाँ पे ये उनका नोटिफिकेशन है कि उन्होंने ये बोला हुआ है कि सर आपने जो आपने पेमेंट किया हुआ है वो आपको फोर टू फाइव डेज तक आपको वेट करना है। ये Income Tax का ट्विटर है, Income Tax इंडिया का ट्विटर है। यहाँ पर उन्होंने बताई हुई चीज़ है कि सर अगर आपने पेमेंट कर दिया है ना तो आपको चार से पाँच दिन तक वेट करना है। बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेना है, आपका पेमेंट अपडेट हो जाएगा और फिर आप अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करा दें। ये लिखा हुआ है sir, kind attention PAN holders, instance have come to notice where PAN holders have face, uh, faced difficulty download the challan after payment fee of Aadhaar. आपको कोई चालान डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। स्टेटस ऑफ चालान पेमेंट में भी check e pay tax portal login. If a payment is successful, payment holder can proceed with Aadhaar.
लेकिन यहाँ पर देखा बोल रहे हैं कि there is no need to download the challan receipt for linking PAN with Aadhaar. आपको करने की जरूरत नहीं है। So soon PAN is holder completes the payment successfully, email will attach copy of challan is already been sent to PAN holder. उनके पैन पर चली जाएगी मेल पे। In case your fee payment on constant linking have been received but linking has not been done to such duly received by department. यानी कि अगर आपने 30 जून तक पेमेंट कर दिया था लेकिन आपका आधार कार्ड लिंक नहीं हो रहा है तो 5 से 7 जुलाई तक आपका आधार कार्ड लिंक हो जाएगा। तो बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेना और आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करवा सकते हैं। लेकिन अगर आपके किसी ने भी अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक नहीं करवाया है तो जल्दी से जल्दी लिंक करवा दें, अदरवाइज आपका जो पैन कार्ड है इनऑपरेटिव हो जाएगा, आप कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे। आज के लिए बस इतना, नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।